Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपके जीवन में या ये कह सकते हैं Aapke Aas pas Wo kaun लोग हैं जिनकी फितरत में सिर्फ और सिर्फ धोखा, Makkari और फरेब है। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो चलते हैं हमारी रीडिंग में। और रीडिंग में जाने से पहले आपको बता दूं, अगर आप personal reading चाहते हैं तो WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है। तो अब हम चलते हैं हमारी रीडिंग देखेंगे कि आपकी लाइफ में वो कौन लोग हैं जिनकी फितरत में सिर्फ धोखा, Makkari और फरेब है। ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। तो आपके जीवन में वो कौन से लोग हैं, आपके जीवन में वो कौन से लोग हैं? Seven of swords, page of cups and bottom of the deck hanged man. यहाँ पर चक्रा विजडम से कुछ कार्ड लेंगे और देखेंगे कि वो कौन लोग हैं आपके आसपास या आपके जीवन में जिनके की फितरत में सिर्फ धोखा, Makkari और फरेब है। Perfection, self worth, abundance, wisdom. एक कार्ड और लेंगे हम, एक कार्ड और लेंगे हम। Isolation. Bottom of the deck आया है कंप्लीशन। कुछ कार्ड्स और लेंगे हम, क्वांटम एनर्जी से लेंगे। Intuition and manifestation, the sacred temple, The honouring path, milestone and bottom of the deck dark thoughts. तो सबसे पहले बात करते हैं आपकी राशियों की और देखते हैं कि आपकी राशि क्या है। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनकी राशि जो है मीन हो सकती है, उनकी राशि जो है धनु हो सकती है। यहाँ पर कप्स एनर्जी बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब कर्क, वृश्चिक और मीन, साथ साथ धनु आपकी राशि हो सकती है। साथ साथ अब बात करते हैं आपके डेट ऑफ बर्थ के मंथ की। तो आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है वो अगस्त हो सकता है, मई हो सकता है, फरवरी हो सकता है, जुलाई हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की फाइव, फोर्टीन, ट्वेंटी थ्री हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की सेवन, सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ की एट, सेवनटीन और ट्वेंटी सिक्स हो सकती है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम बात करते हैं कि वो कौन लोग हैं जिनकी फितरत में सिर्फ Makkari, fareb और धोखा है। आपके जीवन में वो कौन लोग हैं? अब ये आपके फ्रेंड सर्कल में हो सकते हैं, या आपके क्लोज रिलेटिव हो सकते हैं, ये आपके वर्क प्लेस के लोग हो सकते हैं। तो इन लोगों की फितरत में जो है सिर्फ और सिर्फ धोखा, Makkari और fareb ही है। और हो सकता है कि जन्म कुंडली में अगर देखा जाए, अगर इनकी जन्म कुंडली इन लोगों की एनालिसिस किया जाए तो हो सकता है इनका जो गण हो वो राक्षस गण हो, ये राक्षस गण के लोग हों। तो इनकी फितरत में सिर्फ और सिर्फ धोखा है। चाहे आप इनके साथ कितना ही अच्छा कर लो, चाहे आप इनके साथ कितनी ईमानदारी से, अ, रह लो, चाहे आप इनके साथ कितना ही कुछ अपना सब कुछ न्यौछावर कर दो, अपनी जान भी निकाल के दे दो, तो भी ये लोग जो है आपको सिर्फ और सिर्फ धोखा और fareb ही देंगे। ये उस तरह के लोग हैं। साथ-साथ ये लोग जो हैं कह सकते हैं ना ये इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं। मीन्स जहाँ इनका मतलब होता है वहाँ ये जो है, अ, घनिष्ठता बढ़ा लेते हैं, वहाँ ये जो है अपनी दोस्ती कर लेते हैं, ये कह सकते हैं, या रिलेशनशिप अच्छा बना लेते हैं।
और ये उस तरह के लोग हों कि इनका, इनकी दोस्ती सभी से रहती है, ये कह सकते हैं, ये सभी से मिले रहते हैं। जहाँ इनका, जहाँ ये पल्ला अपना भारी देखते हैं, बस ये वहीं उसी तरफ झुक जाते हैं। ये उस तरह के लोग हैं, इनकी फितरत ही ऐसी। आप इनके साथ कितना ही अच्छा करोगे, ये कभी भी आपकी लॉयल्टी को, कभी भी आपके प्यार स्नेह को, आपकी ईमानदारी को ये कभी नहीं समझेंगे। ये हमेशा आपके लिए गलत ही करेंगे। चाहे आप कितनी इनकी कितनी हेल्प कर दो, फाइनेंशियली हेल्प कर दो, कुछ भी कर लो आप इनके लिए, ये सिर्फ बदले में आपको धोखा और फरेब ही देंगे। कभी-कभी हो सकता है आपको ऐसा लगता हो नहीं ये सुधर गए हैं, नहीं ये अच्छे बन गए, इनको अपनी गलती का रियलाइज़ हो गया है, बट नहीं, इनको कभी भी अपनी गलती का रियलाइज़ नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है। इनकी फितरत ऐसी है, धोखा कर देने वाली। साथ साथ पेज ऑफ कप्स का कार्ड है एंड सेवन ऑफ सोर्ड्स है साथ में, जो कि ये बताता है कि ये अपनी, अपने स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी को भी धोखा दे सकते हैं, किसी के भी साथ चीटिंग कर सकते हैं। उस तरह के लोग हैं। ये उस तरह के लोग हैं कि अपनी सेल्फ मीन्स अपनी, अपनी कह सकते हैं स्वार्थ के लिए जो है अपने लाइफ में अबंडेंस को लाने के लिए, अपनी लाइफ में कोई फाइनेंशियल गेन लेने के लिए ये किसी को भी कुछ भी कर सकते हैं। ये लोगों को आइसोलेट भी कर सकते हैं। मीन्स ये इनके अंदर जो कह सकते हैं, इनके अंदर दया का भाव नहीं होता। इनको सिर्फ और सिर्फ ये बहुत स्वार्थी होते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ अपना मतलब देखते हैं, जहाँ इनका मतलब हल हो जाता है ये वहीं जो है आपको चीट कर देते हैं, वहीं धोखा दे देते हैं। और ये उस तरह के हो सकते हैं, जब मतलब रहता है तो ये आपकी बहुत चापलूसी करते हैं, या आपसे बहुत घनिष्ठता बढ़ाते हैं, बहुत फ्रेंडशिप करते हैं, बहुत बात करते हैं, और जैसे ही उनका मतलब हल होता है ये आपसे दूर हो जाते हैं, आपको आइसोलेट कर सक कर देते हैं। यहाँ पर आपके फ्रेंड सर्कल में भी कुछ ऐसे लोग होंगे जो सिर्फ और सिर्फ आपसे दोस्ती सिर्फ अपने मतलब के लिए रखते हैं। इनको जीवन में सब कुछ चाहिए, इनको जीवन में इनकी इच्छाओं की पूर्ति होनी चाहिए, इनके स्वार्थ सिद्ध होने चाहिए। बाकी ये किसी के, के लिए रहम नहीं रखते, ये किसी के लिए कोई दया का भाव नहीं रखते, ये किसी की फीलिंग्स को नहीं समझते। अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में रहे हो और किसी पर्सन ने आपकी लाइफ से मूव ऑन किया है, मतलब निकल जाने के बाद, तो ये हो सकता है आपकी रिलेशनशिप में भी कोई पर्सन हो सकते हैं जिन्होंने मूव ऑन किया हो अपना स्वार्थ सिद्ध होने के बाद। ये इस तरह के लोग हैं। साथ साथ ये जीवन में आगे बढ़ने के लिए, जीवन में अपनी ग्रोथ के लिए, कोई पोजीशन हासिल करने के लिए, कोई रुतबा पाने के लिए, कोई स्टेटस के लिए, या ये कह सकते हैं किसी अथॉरिटी को पाने के लिए, या ये कह सकते हैं किसी पोजीशन को पाने के लिए, पोस्ट को पाने के लिए ये किसी को भी कुछ भी हानि पहुंचा सकते हैं। उस तरह के लोग हो सकते हैं। ये उस तरह के लोग होंगे। हो सकता है इनका समाज में, हो सकता है अगर ये पॉपुलर हैं, इनका कोई अच्छा स्टेटस है, तो इनके करीबी लोग जिनके साथ इन्होंने चीट किया है उनको पता है कि ये इस पोजीशन पर किस तरह से पहुँचे हैं, क्योंकि ये जो है सिर्फ और सिर्फ लोगों को धोखा दे के, लोगों को चीट करके, लोगों की भावनाओं से खेलकर, लोगों को आघात पहुंचाकर जो है अपनी ये कह सकते हैं सफलता को हासिल करते हैं। ये इस तरह के लोग हैं। बट यहाँ पर जो आप लोग हो, आपको अपने इंट्यूशन से, क्योंकि हो सकता है आप लोग, बहुत सारे लोग यहाँ पर स्पिरिचुअल हो, आपका इंट्यूशन पावर बहुत हाई हो, आपका थर्ड आई चक्रा बहुत बैलेंस हो, एक्टिवेट हो, जिसके कारण हो सकता है आप इनकी मंशा को कभी-कभी समझ जाते हो। यहाँ पर ज़्यादातर लोग ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो इनका, इनका जो इंटेंशन है वो समझ लेते हैं एक बार में। हो सकता है कभी आपने इनके साथ धोखा खाया हो, उसके बाद आप संभल गए हो, क्योंकि आप इनके इंट्यूशन, आप अपने इंट्यूशन से इनकी जो भी इनकी मंशा थी, जो भी इनका इंटेंशन था, उसको समझ गए कि ये आपकी लाइफ में क्यों आए हैं, या आपकी लाइफ में क्यों इतना घनिष्ठता बढ़ा रहे हैं, और कभी-कभी ये आपसे एकदम से जो दूर क्यों हो जाते हैं ये लोग, क्योंकि इनका मतलब हल हो जाता है तो ये आपको जो है कह सकते हैं दूध में से मक्खी की तरह निकाल के बाहर फेंक देते हैं अपनी लाइफ में से। ये उस तरह के लोग हैं। और ये हो सकता है ये एक मास्क पहने अपने चेहरे पर, ऊपर से ये बहुत अच्छे लोगों को दिखाई देते हो, ये ऊपर से बहुत अच्छे लोगों को ऐसा लगता हो कि ये बहुत अच्छे हैं, है ना, लोगों को बहुत अच्छे दिखाई देते हो, है ना, कि बहुत शरीफ हैं, बहुत ईमानदार हैं, बहुत काइंड हैं। बट ये जो काइंडनेस है ये कुछ ही समय के लिए लोगों को दिखाते हैं, जब तक कि इनका स्वार्थ पूरा ना हो जाए। जब जैसे ही इनका स्वार्थ पूरा होता है ये अपनी असलियत दिखा देते हैं और असलियत लोगों के सामने आ जाती है।
ये आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग होंगे, हो सकता है बहुत रिच हो, बहुत इनके पास पैसा हो, हो सकता है अगर ये किसी गवर्नमेंट जॉब में हो तो बहुत हाई पोजीशन में हो, पॉलिटिक्स में कोई बड़ी सीट पर हो सकते हैं, बड़ा इनको हो सकता है पोस्ट पॉलिटिक्स में इनको मिली हो। तो ये अपनी, इनके अंदर बुद्धि भी बहुत होती है, लेकिन ये जो बुद्धि है ये अपनी, अपनी बुद्धि को गलत जगह पर लगाते हैं। ये अपनी बुद्धि को लोगों अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगाते हैं और कभी-कभी ये लोगों को और लोगों को ये जो है कभी-कभी प्रताड़ित भी करते हैं, बहुत एक्सप्लॉइट भी कर देते हैं, लोगों को इतना परेशान कर देते हैं कि कोई कोई फिजिकली बहुत हरासमेंट देते हैं, किसी किसी को फाइनेंशियली बहुत हरासमेंट देते हैं। ये उस तरह के लोग हैं। लेकिन इनकी जो बुद्धि है ये बहुत आ, कह सकते हैं एक बहुत गलत बुद्धि के लोग होते हैं। अपनी बुद्धि का गलत उपयोग करते हैं, अच्छे कामों में अपनी बुद्धि को नहीं लगा के दूसरों को परेशान करने में, दूसरों का शोषण करने में ये जो है अपनी बुद्धि को लगाते हैं। कुछ लोग मुझे आपके वर्क प्लेस पर भी ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो कि आपको परेशानी में डालते हैं, आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसी कॉन्स्पिरेसी ऑफिस में क्रिएट करते हैं जिसके कारण आप जो है वो फंस जाते हो उस कॉन्स्पिरेसी में। यहाँ पर मुझे ऐसे भी कुछ लोगों के दिखाई दे रहे हैं, मीन्स हो सकता है आपके बॉस भी इन लोगों से मिले हों, आपके सराउंडिंग्स या आपके सबऑर्डिनेट हों या आपके साथ काम करने वाले लोग हों, को वर्कर्स हों, जो कि बॉस से मिलकर आपके लिए कोई ना कोई षड्यंत्र रचते रहते हैं और आपको जो है ये कह सकते हैं परेशान करते हैं। और यहाँ पर कुछ लोगों के लिए आपके रिश्तेदार भी दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है ये आपके रिश्तेदार हों। और कभी-कभी ये अपनी बातों के जाल में आपको ऐसा फंसाते हैं या अपनी बातों से इतना प्रभावित कर देते हैं, आपका इंट्यूशन आपको कहता है कि ये अच्छे लोग नहीं हैं, बट जब ये आपको अपनी बातों से क्लियर करते हैं कि नहीं ये बहुत अच्छे हैं, इनकी इंटेंशन ऐसी नहीं है, ये गलत नहीं है, बट ये आपको बहुत बाद में पता लगता है कि ये जो थे अपनी बातों में आपको फंसा रहे थे। और आप लोग कई बार इनकी बातों में आ भी जाते हो, क्योंकि इनका बात करने का तरीका बहुत मैनिपुलेटिव है। ये बहुत आ, कह सकते हैं इस तरीके से, इस, इस चालाकी से, इस समझदारी से बात करते हैं कि सामने वाले को ये लगता है कि नहीं ये इंसान बिल्कुल सही है, बट एक्चुअल में ये होते गलत हैं, क्योंकि ये अपना कार्य सिद्ध करने के लिए ये आपको फंसाते हैं अपनी बातों में। इस कारण से जो है आप इनकी बातों में आ जाते हो और कई बार आपको बहुत बड़ी परेशानियों का सामना इन लोगों के कारण करना पड़ता है, उस तरह के लोग हैं। तो हम इनके नेम के इनिशियल्स निकालते हैं कि इनके नेम के इनिशियल्स क्या हैं। तो इनके नेम का इनिशियल सी हो सकता है, ई हो सकता है, एन हो सकता है, ब्लैंक है ये, टी हो सकता है, ए हो सकता है, जी हो सकता है, ई डबल है, हो सकता है डबल ई किसी के नाम में हो, डबल ए भी किसी के नाम में हो, डबल जी भी किसी के नाम में हो और आई भी इनके नेम का इनिशियल्स हो सकता है। यहाँ पर कुछ ऐसे निकले थे जो कि ब्लैंक थे या डबल थे, तो उसके बदले में आर में निकाल रही हूँ। एफ हो सकता है इनके नेम का इनिशियल, वाई हो सकता है। तो इनके नेम के इनिशियल टी हो सकते हैं, सी हो सकते हैं, ए हो सकते हैं, जी हो सकते हैं, एन हो सकता है, ई हो सकता है, आई हो सकता है, आर हो सकता है, वाई हो सकता है या एफ हो सकता है इनके नेम का इनिशियल। अब हम इनके कुछ ट्रेट्स भी निकालेंगे। हैंडमेड कार्ड से हम इनके कुछ ट्रेट्स निकालेंगे और देखेंगे ये आपके जीवन में कौन लोग हैं जिनकी फितरत में सिर्फ और सिर्फ धोखा ही धोखा भरा हुआ है। तो यहाँ पर ये सेल्समैन हो सकते हैं, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव हो सकते हैं, मार्केटिंग मैनेजर हो सकते हैं। इनकी राशि जो है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकती है। पॉपुलर हो सकते हैं। मैंने अभी आपको पहले भी बोला था ये बहुत पॉपुलर लोग हो सकते हैं। आर्ट और म्यूज़िक में इनको विशेष रुचि हो सकती है। टेटूज बना हो सकता है इनके हाथ में, कहीं पर पीठ पर। लवर या फ्रेंड, अभी आपको बोला था लवर या फ्रेंड हो सकते हैं आपके। इनोसेंट, बहुत इनोसेंट आपको हो सकता है दिखाई देते हो। बहुत एक्सट्रोवर्ट हो ये। एक्सट्रोवर्ट मीन्स बहुत जल्दी लोगों से घुल मिल जाना। ग्लासेस पहनते हो, लॉन्ग हेयर हो सकते हैं इनके, स्ट्रेट हेयर हो सकते हैं, कैजुअल स्टाइल के कपड़े पहनते हो, पियर्सिंग हो सकती है इनके, कान छेदे हो सकते हैं, आँख के ऊपर रिंग पहने हो सकते हैं। एक कार्ड और लेंगे, आपसे छोटे हो सकते हैं। तो ये जो है इनके ट्रेट्स हैं। जो लोग भी आपके साथ धोखा करते हैं, फरेब करते हैं, मक्कारी दिखाते हैं, आपके आसपास जो भी लोग हैं, चाहे आपके रिश्तेदारी में हो, चाहे फ्रेंड सर्कल में हो, वर्क प्लेस पर हो या आपके पड़ोसी ही क्यों ना हो, ये आपको पता होगा कि इन ये लोग किस तरह के लोग हैं, क्योंकि आप लोगों ने इनके साथ डील किया होगा और आपको इनसे बहुत भारी धोखा मिला होगा। इस कारण से आप इन लोगों को बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपको पसंद आए। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।